दोस्तों, स्वागत है आपका। कल भारत सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के लिए एक नई Pension Scheme जारी की है, जिसका नाम रखा गया है Unified Pension Scheme, जिसे शॉर्ट में UPS भी कहा गया है। और ये भी कहा जा रहा है कि 1 अप्रैल 2025 से Unified Pension Scheme यानी UPS को लागू भी कर दिया जाएगा। कल भारत सरकार ने इसकी घोषणा की और इसके बाद हर जगह इसकी चर्चा शुरू हो गई, जो स्वाभाविक है कि Unified Pension Scheme से जो सुविधा लोगों को मिलेगी वो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए ज़्यादा फायदेमंद होगी, या फिर NPS में जो सुविधा मिल रही थी या जो ओल्ड Pension Scheme जिसको OPS कहते हैं उसमें जो सुविधाएं मिल रही थी। तो आज हम इसी बात के ऊपर चर्चा करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि केंद्रीय कर्मचारियों को UPS, NPS या फिर OPS से जो मिलने वाली सुविधाएं थी उन तीनों को अगर हम कंपेयर करते हैं तो कौन सा बेस्ट है। सबसे पहले अगर हम Unified Pension Scheme की बात करते हैं तो सरकार ने कहा है कि यदि कोई भी सरकारी कर्मचारी 25 साल तक की सर्विस कॉन्टिन्यूअसली करता है तो उनके लास्ट एक साल में जो भी उनका पेंशन होगा वो उनके लास्ट एक साल में जो उनका अंतिम वेतन होगा उसका 50% होगा। लेकिन ये भी कहा गया है कि मिनिमम 10 साल तक अगर कोई सर्विस करता है तो उसको दस हजार रुपये पेंशन दी जाएगी। ये भी कहा गया है कि यदि किसी एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है तो एश्योर्ड फैमिली पेंशन उनको मिलेगा, जो कि उनके लास्ट पेंशन का 60% होगा। जितना अमाउंट उनको लास्ट पेंशन का मिल रहा था, उनके जाने के बाद उनकी फैमिली को 60% उसका पेंशन के तौर पे मिल जाएगा। और मिनिमम दस हजार रुपये दस साल की सर्विस के बाद। तो सवाल ये पैदा होता है कि 10 साल से ऊपर और 25 साल से कम, इस बीच में जिन लोगों ने सर्विस की है उनकी सैलरी क्या होगी, उनकी पेंशन क्या होगी।
एक बात यह भी कहा गया है कि ये जो UPS होगा, Unified Pension Scheme, इसको इन्फ्लेशन के साथ जोड़ा जाएगा। और ये भी कहा गया है कि on assured pension, on assured family pension and assured minimum pension, dearness relief based on all India consumer price index और इंडस्ट्रियल वर्कर्स प्राइस इंडेक्स जो भी होगा, जो भी लागू होता होगा सर्विंग एम्प्लॉय के ऊपर, उसके हिसाब से डियरनेस रिलीफ भी दिया जाएगा। तो ये तो बात बताई गई है कि Unified Pension Scheme की खासियत होगी। लेकिन सवाल ये है कि ये बात जो कही जा रही है कि मूल वेतन का 50% आपको मिलेगा, ये सही है क्या? और मिलेगा तो कितना मिलेगा? क्योंकि कहा गया है कि निन्यानवे प्रतिशत से ज्यादा सरकारी कर्मचारियों को UPS स्वीकार करने से ज्यादा फायदा होगा। सरकार ने यह भी कहा है कि भाई अभी तक जो NPS के अंतर्गत 14% का योगदान सरकार करती थी उसको बढ़ाकर 18.5% कर दिया गया है। तो ये बताया गया है कि 23 लाख जो सरकारी कर्मचारी हैं, जो केंद्रीय सरकार के कर्मचारी हैं, उनको लाभ होगा। और यदि राज्य सरकार भी अपने कर्मचारियों के लिए इस UPS को लागू करती है तो करीब 90 लाख लोगों को इसका फायदा होगा। तो मैं आपको ये बता रहा कि 10 से 25 साल के बीच में यदि आपने सर्विस की है तो आपको क्या मिलने वाला है, इसको देख लेते हैं। ये देखिए, 10 साल में 10,000 प्लस डीए ये पेंशन मिलेगा। लेकिन अगर आपने 11 साल किया है तो उसी प्रोपोर्शन में 11 साल की सर्विस के बाद अगर आपने सर्विस छोड़ी तो 22% और डीए। 12 साल में अगर आप नौकरी छोड़ते हैं तो 24%, 13 साल में छोड़ते हैं तो 26%, 14 साल में छोड़ते हैं तो 28%, 15 साल में छोड़ते हैं तो 30% और 16 साल में छोड़ते हैं तो 32% जो आपके बेसिक का होगा। लास्ट बेसिक सैलरी जो आपकी होगी उसका 17 साल के बाद अगर आप नौकरी छोड़ते हैं तो 34% प्लस डीए आपको मिलेगा। 18 साल के बाद अगर नौकरी छोड़ते हैं तो 36% आपके बेसिक का प्लस डीए आपको मिलेगा। 19 साल में छोड़ते हैं तो 38% बेसिक का और फिर डीए मिलेगा। 20 साल के बाद आपको 40% आपकी बेसिक का प्लस डीए मिलेगा। 21 साल के बाद 42%, 22 साल के बाद 44%, 23 साल के बाद 46%, 24 साल के बाद 48% of basic payment plus DA आपको मिलेगा।
और 25 साल या उससे ज़्यादा सर्विस अगर आप करते हैं तो आपके लास्ट बेसिक सैलरी का 50 परसेंट प्लस डीए आपको मिल जाएगा। तो ये है कि अगर आप 10 साल से लेकर के 25 साल के बीच में कभी नौकरी छोड़ते हैं तो आपको कितना न्यू Pension Scheme को, जो Unified Pension Scheme के नाम से कहा जा रहा है, उसमें कर्मचारियों को क्या फायदा होगा। अब एक काम करते हैं कि अब तीनों को एक बार कंपेयर कर लेते हैं कि तीनों स्कीम में क्या अंतर है, इसको समझ लेते हैं, तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि आपको क्या करना चाहिए। Unified Pension Scheme लेना चाहिए या फिर NPS में रहना चाहिए। ओल्ड पेंशन तो सरकार दे नहीं रही है। ओल्ड Pension Scheme में आपको आपके आखिरी मूल वेतन का 50 फीसदी पेंशन के रूप में मिलता था, उसमें आपको कोई कंट्रीब्यूशन भी नहीं देना पड़ता था। डियरनेस रिलीफ आपको मिलता था, यानी कि हर छह महीने में जो पेंशन बढ़ती थी वो डीए मिला करके आपकी बढ़ जाती थी। और ओल्ड Pension Scheme में आप 20 वर्ष नौकरी पूरा करने के बाद पूरे 50 परसेंट पेंशन के हकदार हो जाते थे। अगर नेशनल Pension Scheme की बात करें तो सरकार सबके लिए इसको खोल रखी है, यानी कि जो निजी कर्मचारी हैं या सरकारी कर्मचारी हैं सभी लोग NPS ले सकते हैं। सरकारी कर्मचारियों को 10 प्रतिशत अपने बेसिक पे का योगदान देना होता है, सरकार 14 प्रतिशत देती है, जिसको बढ़ा करके अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत करने की बात कह रही है सरकार। लेकिन खास बात यह है कि NPS में जो हमारा कंट्रीब्यूशन होता है वो बाजार में निवेश होता है, तो बाजार को तो इसका फायदा मिलता है, लेकिन हमें कितना मिलता है? रिटायरमेंट के समय में कुल जमा का 60 प्रतिशत आपको एक बार मिल जाएगा और शेष जो 40 प्रतिशत है वो आपको पेंशन के रूप में मिलता रहेगा। ये NPS जो चल रही है उसकी खासियत है। लेकिन Unified Pension Scheme की अगर हम बात करें तो कह रहे हैं कि 25 साल की सर्विस आपने अगर लगातार की है तो 50 प्रतिशत पेंशन मिलेगा आपको, और 10 साल से 25 साल के बीच अगर आप रिटायर होते हैं तो जो अनुपातिक लाभ मैंने आपको दिखाया अभी वो आपको मिलेगा। आपका योगदान 10 प्रतिशत चलता रहेगा। Unified Pension Scheme में भी कर्मचारियों को 10 प्रतिशत का योगदान देते रहना पड़ेगा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होगा। सरकार इसके ऊपर 18.5 देगी। लेकिन खास बात यह है कि NPS की तरह ये बाजार से जुड़ा हुआ निवेश नहीं होगा और OPS की तरह इसमें डियरनेस रिलीफ का भी प्रावधान होगा। NPS में जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनको भी इसमें शामिल होने की सुविधा होगी।
अब देखिए, अगर हम OPS की बात करते हैं तो पेंशन में मूल वेतन का 50 प्रतिशत, यानी कि अगर आपको पच्चीस हजार रुपये मिलते हैं तो पचास हजार अगर पहले मिलता था तो पच्चीस हजार जोड़ डीए आपको मिलता था। और फैमिली पेंशन मूल वेतन का तीस प्रतिशत यानी कि पंद्रह हजार प्लस डीए मिलता था। और OPS में न्यूनतम पेंशन नौ हजार रुपये फिक्स की गई थी। लेकिन UPS में क्या होगा? UPS में मूल वेतन बी पचास प्रतिशत, यानी कि अगर पचास हजार आपको मिलता था तो पच्चीस हजार जोड़ डीआर मिलेगा। फैमिली पेंशन सिक्सटी परसेंट यानी कि थर्टी परसेंट प्लस डीआर मिलेगा और न्यूनतम दस हजार रुपये आपको दस साल की नौकरी के बाद जरूर पेंशन मिलेगा। लेकिन UPS में, Unified Pension Scheme में आपको ग्रेचुइटी का नुकसान होगा, क्योंकि पुराने Pension Scheme के हिसाब से अगर आपने 25 साल की नौकरी की और अगर आपका मूल वेतन पचास हजार रुपये था उस समय, तो आपकी ग्रेचुइटी बनती थी बारह लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपये। जबकि Unified Pension Scheme की अगर हम बात करें तो ये अब बनेगी नौ लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपये। तो इसका मतलब हुआ कि लगभग आपको UPS की ग्रेचुइटी में तीन लाख रुपए का नुकसान आपको हो रहा है। हालांकि सरकार लगातार ये कह रही है कि UPS एक बेहतर Pension Scheme है और अगर हम नेशनल Pension Scheme से इसकी तुलना करते हैं तो निश्चित रूप से ऐसा लगता भी है कि ये एक NPS की तुलना में एक बेटर स्कीम दिख रही है। अब कुछ समय लगेगा जब सरकार नियम कानून के रूप में इसको लोगों के सामने रखेंगी, तब तक इसके ऊपर आलोचना समालोचना चलती रहेगी। सरकारी कर्मचारियों को जब OPS और NPS दोनों में से किसी एक के चुनाव का आपको ऑप्शन दिया जाएगा तो बहुत ही सोच समझकर अपना ऑप्शन रखिएगा, क्योंकि सारा कंपैरिजन आपके सामने है। मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही एक नई टॉपिक के साथ। Bye bye.